हेलो दोस्तों, तो हम बात करने वाले हैं WINTER STUDY TIMETABLE की। विंटर आ चुके हैं तो आपका क्या टाइम टेबल होना चाहिए जिसकी हेल्प से आप अच्छे से स्टडी कर पाओ और अच्छे मार्क्स भी ला पाओ। तो बात करेंगे आज के टाइम टेबल के बारे में। तो शुरुआत करते हैं मॉर्निंग से। तो आप मॉर्निंग में हो जितना हो सके उतना जल्दी उठने की कोशिश करेंगे और जल्दी उठने के बाद आप स्टडी स्टार्ट कर देंगे। तो मान के चलते हैं कि हम सिक्स थर्टी पर उठ जाएंगे। तो सिक्स थर्टी के बाद आपको क्या करना है, उठने के बाद आपको पहले फ्रेश हो लेना है। आधे घंटे के अंदर आपको ये काम करना है कि आप फ्रेश हो लो, अपने क्लोथ्स चेंज कर लो। उसके बाद आप सेवन टू सेवन थर्टी इस टाइम पर आप पहले एक या दो ग्लास पानी पियेंगे, जो आपकी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आपका मेटाबॉलिज्म काफ़ी इससे अच्छा हो जाता है। और उसके बाद आप एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। आप आधे घंटे के अंदर थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर लेंगे, लाइक आप थोड़ी बहुत रनिंग कर सकते हैं या पुशअप्स, पुलअप्स, स्क्वाट्स कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप मॉर्निंग सनशाइन ले सकते हैं, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है क्योंकि उसके अंदर विटामिन डी होता है और विटामिन डी आपकी बॉडी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आप उससे एनर्जेटिक फील करते हो और आपकी बोन्स भी हेल्दी रहती हैं। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स में ऐसा देखा जाता है कि वो काफ़ी लेज़ी फील करते हैं। उसका मेनली रीज़न ये होता है कि उनके अंदर विटामिन डी डिफिशिएंसी होती है। तो अगर आपको ऐसा होता है तो आप ये चीज़ ट्राई कर सकते हो कि आप सुबह सुबह सनलाइट लीजिए। उसके बाद seven thirty to eight A M ये आपका रेडी टू स्कूल टाइम है। आप इस टाइम पर स्कूल के लिए रेडी हो जाएंगे। अब स्कूल का टाइम क्योंकि आपके आठ बजे मैं मान के चलता हूँ, तो आप उस आधे घंटे के अंदर ब्रेकफास्ट करके रेडी हो जाएंगे और आठ बजे आपका स्कूल स्टार्ट होगा। हो सकता है आपका स्कूल बस पहले आ जाए तो आप उसके अकॉर्डिंग जल्दी रेडी हो जाएंगे, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करेंगे। तो आठ बजे से लेकर मान के चलते हैं कि तीन बजे तक आपका स्कूल होगा। हो सकता है कि आप स्कूल से पहले आ जाओ दो बजे या ढाई बजे, बट हम मान के चलते हैं कि आप तीन बजे घर पहुंच जाओगे। उसके बाद थ्री टू फोर थर्टी ये आपका लंच टाइम है, ब्रेक टाइम है और नैप टाइम है। इस डेढ़ घंटे के अंदर आपको लंच भी करना है, थोड़ी देर आराम करना है, आपको हो सके तो थोड़ा बहुत सो जाना है क्योंकि आप स्कूल से भी आए हो तो आप थक चुके होगे, तो आप इस टाइम आराम करेंगे, अपने आप को फिर से रिचार्ज करेंगे। उसके बाद फोर थर्टी टू सिक्स थर्टी ये आपका सेल्फ स्टडी टाइम है। आप इस टाइम सेल्फ स्टडी करोगे दो घंटे के लिए। आप कुछ भी पढ़ सकते हो जो आपका पढ़ने का मन करता है, या फिर अगर आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं या आपके टेस्ट आने वाले हैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के, तो आप उस सब्जेक्ट को पढ़ेंगे इस टाइम पर, या फिर आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना अच्छा लगता है तो आप उससे पहले स्टार्ट कर सकते हैं। वो कुछ भी हो सकता है, मैथ्स हो सकती है, साइंस हो सकती है, इंग्लिश हो सकती है, तो आप उससे पहले स्टार्ट करेंगे। और हो सकता है कि आपका इस टाइम पे कोचिंग टाइम हो तो आप इस दो घंटे के अंदर कोचिंग होकर आएंगे, और अगर कोचिंग नहीं है तो आप अपनी सेल्फ स्टडी करेंगे या फिर आप अपना होमवर्क भी इस टाइम पर कर सकते हैं। तो ये दो घंटे का आपका स्टडी टाइम होगा। उसके बाद six thirty to seven P M ये आपका अगेन ब्रेक टाइम है, क्योंकि आप दो घंटे पढ़ने के बाद आपको थोड़ा रेस्ट भी चाहिए होगा, तो आप आधे घंटे का ब्रेक लेंगे। आप इस टाइम पर जो आपको अच्छा लगता है वो करेंगे। आप अपने दोस्तों से बात कर सकते हैं, आप अपना फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप अपनी फैमिली से बात कर सकते हैं, या थोड़ा बहुत आप वॉक कर सकते हैं, बाहर जा सकते हैं। क्योंकि विंटर्स हैं तो आप बाहर तो नहीं जाओगे, तो आपको जो अच्छा लगता है तो आप आधे घंटे में रेस्ट में वो करेंगे। उसके बाद सेवन टू एट पी एम ये आपका रिवीजन टाइम है। जो भी आपने सेल्फ स्टडी में पढ़ा था या फिर जो भी आपका होमवर्क था, आप उसको रिवीजन करेंगे एक बार, क्योंकि आप जब कोई भी चीज़ बार बार पढ़ते हो तो आपको वो हमेशा के लिए याद हो जाता है। तो आपने अभी दो घंटे में जो स्टडी करी है उसको इस एक घंटे के अंदर आपको रिवाइज़ करना है, या फिर आप कोई नया सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कि आपने उस दो घंटे के स्टडी टाइम में आपने मैथ्स पढ़ी थी तो इस टाइम पर आप साइंस पढ़ लोगे, या फिर आपने उस टाइम पर अगर साइंस पढ़ी थी तो आप इस टाइम पर अपनी सोशल साइंस पढ़ लोगे। तो ये आपका एक घंटे का स्टडी सेशन है जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है आपके लिए। उसके बाद एट टू नाइन ये आपका डिनर टाइम है और फैमिली टाइम है। इस टाइम पर आप डिनर करेंगे, अपने जो घर के काम है वो सब कर सकते हैं, आप अपने फैमिली मेम्बर से बात कर सकते हैं इस एक घंटे के अंदर, या फिर आप जो अपने फ्रेंड से बात करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद नाइन टू टेन ये आपका टाइम है, इट्स योर टाइम. आपको जो अच्छा लगता है इस टाइम पे आप वो करो। अगर आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं, टेस्ट चल रहे हैं, तो सजेस्ट करूँगा कि आप इस टाइम पे पढ़ाई करो। अगर पढ़ाई का इतना लोड नहीं है आपके ऊपर तो, तो आप इस टाइम पे अपनी मर्ज़ी का जो चाहो वो कर सकते हो। आप फ़ोन यूज़ कर लो, या फिर आप किसी बुक्स को पढ़ सकते हो, या फिर आप स्टोरी पढ़ सकते हो, नॉवेल्स पढ़ सकते हो, या फिर आप टीवी या वीडियो गेम जो आप करना चाहो इस टाइम कर सकते हो। बट अगर आपके एग्ज़ाम्स करीब हैं, जैसे कि आपके टेस्ट आने वाले हैं, तो इस टाइम पर आपको पढ़ना ज़रूरी है। उसके बाद टेन पी एम, अब टेन पी एम आप मोस्टली सोने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर आपके एग्ज़ाम्स करीब हैं कुछ ज़्यादा तो आप इस टाइम को भी स्टडी के लिए अपने रखेंगे। आप जितनी देर तक स्टडी करना चाहते हो उतनी देर स्टडी करोगे, ताकि आप अपना सिलेबस टाइम पे कंप्लीट कर लो, रिवीजन अच्छे से कर लो। तो टेन के बाद आपका सोने का टाइम है, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो उस टाइम पढ़ भी लो। तो अगर आपको लेट नाइट स्टडी करनी है तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, तो आप ये वीडियो देख सकते हो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.